हर वसंत में सैकड़ों साहसिक चाहने वाले टोमोलोंगमा पर चढ़ने का सपना देखते हैं, जिसे माउंट एवरेस्ट भी कहा जाता है। बेस कैंप पर वे पहाड़ की ऊँची, घातक चोटी पर चढ़ने के मौके की प्रतीक्षा में महीनों तक बैठे रहते हैं। एवरेस्ट पर चढ़ने के लिए लोग जान जोखिम में क्यों डालते हैं? क्या यह चुनौती है? दृश्य? आसमान छूने का मौका? कई लोगों के लिए पृथ्वी पर सबसे ऊँचे पर्वत एवरेस्ट पर चढ़ने का गर्व है। यहाँ एक महत्वपूर्ण अंतर है। मौना केआ वास्तव में आधार से शिखर तक सबसे ऊँचा है, लेकिन समुद्र तल से 8,850 मीटर ऊपर एवरेस्ट ग्रह पर सबसे अधिक ऊंचाई पर है। ये समझने के लिए कि इस विशाल संरचना का जन्म कैसे हुआ, हमें अपने ग्रह की परत में गहराई से देखना होगा, जहाँ महाद्वीपीय प्लेटें टकराती हैं। पृथ्वी की सतह आर्मडिलो के कवच की तरह है। पपड़ी के टुकड़े लगातार एक दूसरे के ऊपर, नीचे और आसपास घूमते रहते हैं। ऐसी विशाल महाद्वीपीय प्लेटों के लिए गति अपेक्षाकृत तेज होती है। वे हर साल दो से चार सेंटीमीटर आगे बढ़ते हैं, लगभग नाखून जितनी तेज़ी से। जब दो प्लेटें टकराती हैं तो एक दूसरे के अंदर या नीचे धकेलती हैं, किनारों पर झुकती हैं और अतिरिक्त परत एडजस्ट करने के लिए ऊपर उठ जाती हैं। इस तरह एवरेस्ट का जन्म हुआ। 50 मिलियन वर्ष पहले पृथ्वी की भारतीय प्लेट उत्तर की ओर खिसक गई, बड़ी यूरेशियन प्लेट से टकरा गई और परत बहुत ऊपर उठ गई। माउंट एवरेस्ट इस गतिविधि के केंद्र में है, भारतीय यूरेशियन टकराव जोन के किनारे पर स्थित है, लेकिन पहाड़ों का आकार उत्थान के अलावा अन्य ताकतों से होता है। जैसे जैसे भूमि ऊपर की ओर धकेली जाती है, वायु राशियाँ भी ऊपर उठने लगती हैं। ऊपर उठती हवा ठंडी हो जाती है, जिससे उसके भीतर जल वाष्प संघनित हो जाता है और बारिश या बर्फ़ बन जाती है। जैसे ही वो गिरती है, वो लैंडस्केप को नष्ट कर देती है, चट्टानों को पिघलाना या अपक्षय नामक प्रक्रिया में उन्हें तोड़ देती है। नीचे की ओर जाता पानी अपक्षयित सामग्री को अपने साथ ले जाता है और भूदृश्य को नष्ट कर गहरी घाटियाँ और टेढ़ी मेढ़ी चोटियाँ बना देता है। उत्थान और क्षरण के बीच का ये संतुलन ही पर्वत को उसका आकार देता है। लेकिन हिमालय की स्वर्गीय चोटियों की तुलना अपलेशिया की आरामदायक पहाड़ियों से करें। ज़ाहिर है, सभी पहाड़ एक जैसे नहीं होते। ऐसा इसलिए है क्योंकि समय भी संतुलन में आता है। जब महाद्वीपीय प्लेटें पहली बार टकराती हैं तो उत्थान तेज़ी से होता है। चोटियाँ खड़ी ढलान के साथ बनती हैं। समय के साथ ग्रेविटी और पानी उन्हें खरोंच देते हैं। अंततः क्षरण उत्थान पर हावी हो जाता है। चोटियाँ ऊपर जाने की जगह घिसने लगती हैं। तीसरा कारक जो पहाड़ों को आकार देता है वो है जलवायु। शून्य से नीचे के तापमान में कुछ बर्फबारी पूरी तरह से पिघलती नहीं है, बल्कि धीरे धीरे जमती जाती है जब तक कि वो बर्फ़ न बन जाए।
इससे हिम रेखा बनती है, जो जलवायु के आधार पर ग्रह के चारों ओर विभिन्न ऊंचाइयों पर होती है। बर्फीले पोल्स पर बर्फ रेखा समुद्र तल पर होती है। इक्वेटर के पास बर्फ के लिए पर्याप्त ठंड होने से पहले आपको पाँच किलोमीटर की चढ़ाई करनी होगी। इकट्ठी हुई बर्फ अपने ही भारी भार के नीचे बहने लगती है, जिससे नीचे चट्टानों को पीसने वाली धीमी गति से बहने वाली जमी हुई नदी बनती है, जो ग्लेशियर कहलाती है। पहाड़ पर जितनी कड़ी चढ़ाई होती है, बर्फ उतनी ही तेजी से बहती है और उतनी ही तेजी से नीचे चट्टान को काटती है। ग्लेशियर बारिश और नदियों की तुलना में ज्यादा तेजी से लैंडस्केप नष्ट कर सकते हैं। जहाँ ग्लेशियर पहाड़ की चोटियों से चिपके रहते हैं, वे उन्हें अपनी तेजी से रेत देते हैं। वे चोटी को विशाल बर्फीले बज सॉ की तरह काट देते हैं। तो फिर बर्फीला माउंट एवरेस्ट इतना ऊंचा कैसे हो गया? जिस दुर्घटना महाद्वीपीय टकराव से ये पैदा हुआ, उसने शुरू में ही इसे बहुत बड़ा बना दिया। दूसरे पर्वत ट्रॉपिक्स के पास स्थित है, इसलिए बर्फ की रेखा ऊंची है और ग्लेशियर अपेक्षाकृत छोटे हैं, मुश्किल से इतने बड़े कि वे इसे नीचे तक फैला सकें। पर्वत परिस्थितियों के एक आदर्श तूफान में मौजूद है जो इसका प्रभावशाली कद बनाए रखता है, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं रहेगा। हम एक बदलती दुनिया में रहते हैं जहां महाद्वीपीय प्लेटें, पृथ्वी की जलवायु और ग्रह की क्षरणकारी शक्ति एक दिन माउंट एवरेस्ट को आकार में छोटा करने की साजिश रच सकती है। फिलहाल कम से कम ये पैदल यात्रियों, साहसी लोगों और सपने देखने वालों के मन में समान रूप से प्रसिद्ध बना हुआ है। देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करें पर क्लिक करें और कुछ नया सीखने का मौका कभी न चूकें।